व्यवस्था हम अपने हरियाणा में चाहते हैं और ये तभी संभव होगा जब आम आदमी पार्टी की सरकार हरियाणा में आएगी। जी बनाएगी, लोगों का काफ़ी रुझान है। जैसे दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने अपनी सरकार बनाई है तीन बार, फिर पंजाब में बनाई, अब हरियाणा में भी पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार बनाएगी।
श्वेता बडेसरा जी, पहले तो अपने बारे में थोड़ा सा परिचय करा दें हमें।
मैं सविता बडेसरा, हल्का बवानी खेड़ा, आप कार्यकर्ता,
आम आदमी।
आम आदमी पार्टी की आप कार्यकर्ता हूँ।
तो श्वेता जी, सबसे पहले बात करें तो आपने अपना जो राजनीतिक करियर है या आम कार्यकर्ता से राजनीतिक करियर की तरफ आप बढ़ रहे हैं, आपने बवानी खेड़ा को ही क्यों चुना?
मैं एक समाज सेविका हूँ और समाज सेवा करना चाहती हूँ, कर भी रही हूँ और आगे भी करूँगी। राजनीतिक राजनीति को मैंने इसलिए चुना क्योंकि इसके ज़रिए मैं सामाजिक सेवा अच्छे से कर सकती हूँ और बवानी खेड़ा हल्का को मैंने इसलिए चुना है क्योंकि ये मेरा अपना हल्का है और इसमें राज जो शिक्षा को लेकर बहुत सारी खामियाँ हैं और जैसे कि मैं लोगों से मिल रही हूँ, वहाँ की जो समस्याएँ हैं उनको मैं एक राजनीति में आने के बाद अच्छे से उनकी समस्याओं को, यानी कि उनकी समस्याओं का हल कर सकती हूँ।
तो आम आदमी पार्टी आपने जैसे अभी हरियाणा के अंदर वर्चस्व बढ़ना शुरू हुआ है, पहले आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के अंदर सरकार बनाई, उसके बाद में पंजाब पे कब्जा किया, तो अब हरियाणा के अंदर भी क्या ये लग रहा है कि भी आम आदमी पार्टी सरकार बना पाएगी?
हाँ जी, बनाएगी, लोगों का काफ़ी रुझान है। जैसे दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने अपनी सरकार बनाई है तीन बार, फिर पंजाब में बनाई, अब हरियाणा में भी पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार बनाएगी क्योंकि जो केजरीवाल जी की जो नीतियाँ हैं उनसे लोग काफ़ी प्रभावित हैं और जो केजरीवाल जी की नीतियाँ हैं वो उन नीतियों की हरियाणा में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
अभी आपके फ़िलहाल क्या कार्यक्रम बवानी खेड़ा में किस तरह से आप आम आदमी पार्टी के लिए आगे बढ़ रहे हैं या कि क्या क्या गतिविधियां चला रहे हैं?
देखो, जैसे हम जाके लोगों से डोर टू डोर कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, उनकी समस्याएं सुन रहे हैं और जो उनकी समस्याएं हैं वो वही समस्याएं हैं जो केजरीवाल जी की नीतियाँ हैं ना, उनसे प्रभावित होकर हम ये कार्य कर रहे हैं और जो उनकी समस उनकी समस्याओं को हम सिर्फ आम आदमी पार्टी की सरकार आने के बाद ही हल कर सकते हैं।
श्वेता जी, जैसे आप कार्य कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, तो क्या राजनीति के अंदर टिकट की दावेदारी भी आम आदमी पार्टी की तरफ से बवानी खेड़ा हल्का है इसमें करने जा रहे हैं?
देखो, वो तो आगे की बात है, जैसे हाईकमान जैसा उचित समझेगी, जो हमें यानी कि हमारी जो हमें ज़िम्मेदारी देगी उसको हम बखूबी निभाएँगे। और मैं एक समाज सेविका हूँ, अगर पार्टी हमें इस लायक समझती है, टिकट देना चाहती है, तो मैं और ऐसे ही सामाजिक कार्य करती रहूँगी, कर रही हूँ और आगे भी करती रहूँगी।
तो जैसे बात करें बवानी खेड़ा हलके की, तो वहाँ एक पिछड़ा हुआ हलका है और जहाँ की मतलब रिजर्वेशन भी है, रिजर्व सीट से कैंडिडेट आता है और भी बहुत सारे सामाजिक कैंडिडेट आएँगे, तो वहाँ आप अपने आप को कैसे पाती हैं?
देखो, बवानी खेड़ा हल्का एक रिजर्व सीट है यहाँ पर, इसीलिए ये बहुत पिछड़ा हुआ इलाका है। बवानी खेड़ा हल्का में जो भी आया है, यहाँ पर रिजर्व सीट है, यहाँ पर जो भी आया है उन्होंने सिर्फ अपने ही घर भरे हैं, जनता के विश्वास पे वो खरे नहीं उतरे।
तो दोस्तों, आज हमारे साथ में सविता बडेसरा जी हैं और इनसे हमने राजनीतिक परिचर्चा की और आने वाले समय में ये तैयारी भी कर रहे हैं बवानी खेड़ा से। वो अलग बात है कि पार्टी हाईकमान इन पे अगर विश्वास विश्वास जताती है तो ये चुनाव लड़ने के लिए भी तैयार हैं और लगातार बवानी खेड़ा से बने हुए हैं। हल्का बवानी खेड़े में डोर टू डोर कार्यक्रम हो, पीछे भी आज कल भी कोई कार्यक्रम हुआ आपका?
हाँ जी, कल हरियाणा के प्रभारी डॉक्टर सुशील गुप्ता जी पुरगांव में आए थे और वहाँ वहाँ पर हमने उनका स्वागत किया। बहुत बहुत भारी संख्या में लोग वहाँ पर इकट्ठे हुए, उनके विचार सुने और उनके विचारों से प्रभावित होकर बहुत सारे लोगों ने आम आदमी पार्टी को ज्वाइन किया है। और प्रोग्राम के दौरान होने के बाद हम गांव अलखपुर में गए, वहाँ पे डोर टू डोर किया, महिलाओं से मिले और महिलाओं से हमें मिलने के बाद बहुत अच्छा लगा। उनका पार्टी के प्रति रुझान काफ़ी अच्छा था। जब हमने डोर टू डोर किया, गांव की महिलाओं से मिले तो उन्होंने अपनी समस्याएं रखी और महंगाई को लेकर, शिक्षा को लेकर, स्वास्थ्य को लेकर अपनी समस्याएं रखी। जैसे एक ये सिलेंडर के बारे में भी उन्होंने बोला कि पहले तो भाई हम धुएं से दूर रखेंगे, घरेलू महिलाओं को धुएं से बाहर निकालने की कोशिश की, लेकिन उसमें वो असफल रहे और फिर वापस वही चूल्हे चौकी में उनको धकेल दिया। सिलेंडर के दाम बढ़ने के बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, इसलिए वो महिलाएँ जो मोदी सरकार ने उनसे वादे किए थे, महँगाई के कारण महिलाओं का जो घरेलू बजट है वो पूरी तरह से लड़खड़ा गया है।
तो श्वेता जी, शिक्षा को लेकर के आपका क्या कहना है? शिक्षा हरियाणा के अंदर कैसा, क्या कहना चाहेंगे आप शिक्षा को?
शिक्षा को लेकर तो देखो, आप सबको पता है हरियाणा में शिक्षा का कैसा स्तर है। नए शिक्षकों की भर्ती न करके जो शिक्षक हैं उनको हटाया जा रहा है, पहले ही स्कूल बंद किए जा रहे हैं। और स्कूल बंद करने का कारण भी देखो आप कि वहाँ पर विद्यार्थियों की संख्या कम बता रहे हैं। विद्यार्थियों की ये नहीं देख रहे कि विद्यार्थियों की संख्या कम किस लिए हो रही है। देखो, अगर स्कूल में टीचर ही नहीं रह होंगे तो विद्यार्थी कैसे होंगे। एक तरफ आप देखो हमारी मोदी सरकार की शिक्षा नीति और दूसरी दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल की जो शिक्षा नीति है, उसमें लोग प्राइवेट स्कूलों को छोड़कर सरकारी स्कूलों में एडमिशन करवा रहे हैं, क्योंकि वहाँ के स्कूलों की जो व्यवस्था है वो बहुत अच्छी है। व्यवस्था हम अपने हरियाणा में चाहते हैं और ये तभी संभव होगा जब आम आदमी पार्टी की सरकार हरियाणा में आएगी।
तो दोस्तों, ये थे हमारे साथ में श्वेता बडेसरा जी, जो कि बवानी खेड़ा से तैयारी कर रहे हैं और हरियाणा के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बने इसके लिए भरसक प्रयास पूरे आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता लगा हुआ है। क्या हरियाणा में आम आदमी पार्टी की सरकार बन पाएगी और जो सपने जो साकार करना चाहती है जनता, जो चाहती है शिक्षा का, स्वास्थ्य का स्तर जो हरियाणा में बढ़ पाएगा। इन्हीं तस्वीरों के साथ बने रहिए PMFO News से। मैं रण सिंह पवार।